हम लोग क्या करते हैं हम लोग स्टार्ट करते हाँ प्रोग्राम को है ना हमारे जो सेशन से सेशन आज मैं जिरीज सेकंड पर आ सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है लोगों को कि लोक लिस्ट भी बना रहते हैं लेकिन लोगों समझ में नहीं आता है कि किसी से क्या बाद करें तुम्हें आपको र्ची सिखाए जाएगी किसे बनानी वह सिखाये जाएगी कैसे ब्लाना है वह भी सिखाये जाएगा बूलने के बाद में, क्या हम उनको बूलें, वह भी शिखाया जाएंगा में क divisive के आया रहा, तो इसको क्या बोलते हैं, network के फॉर्म में identify उसके language में बोलते है, Show the plan, जब हम नहींन के बाद में वेक्ष्टी को बोलाते हैं या उसलिए भर चाहते हैं मिलने के लिए जो भी एक्सवाइजर आप उसके जब मिलते हैं मिटिंग करते हैं तो उसको बोलते हैं शोग दर प्लान उसके चिज़े करते हैं वह स्टैप आइस अपको हर चीज़ सिखाई जाएगी उसकी बाद में उसका फॉल आप लिया जाता ह होगा ऐसे वैसे सारी अप्जिक्शन हैं अपको सिखाई जाएगी आपके जब इस तरह के क्वेश्चन पर लोग इस तरह के सवाल उठाते हैं कुछ भी अपनी प्रॉब्लम सरकते हैं तो उसके क्या सॉलूशन आप दे सकते हैं वह सॉलूशन आपको यह बताया जाएगा फाइनली क्लोजिन आपको यहां सिखाई जाएगे फाइनली इसको कैसे आपको रजिस्टर करना है तो कि मैंने स्ट्रॉक्चर पर बात की थी मैं देखिए बहुत जो मेरे पुराने लीडर से उनको स्ट्रॉक्चर पर मैंने समझा दिया चैसे जो नए लोग आ रहे हैं मैं उन लोगों को फिर से स्ट्रॉक्चर समझाओंगी क्योंकि इनका यह महीना है वो उनका पूरा कंप्लिटी लर्णिंग का है तो स्ट्रॉक्चर वाला केस आएगा वो सीख जाएंगे बिल्कुल मैं इस स्ट्रॉक्चर पर बात करूंगी लास्ट में जब हम रोजिंग करने इनका फिर से स्ट्रॉक्चर पर आओंगी फिर आपको पूरा अच्छे से और एक समझाओंगी ठीक है बाकी इन चौर्ट जो लीडर से अपने लीडर स्प्रेंट में लाने है और उनको ही ऐसे फोर लोग ढूनने जो आपके तरह मोधी केर में काम करना चाहते हैं बहुत ब पर दर आने माले classes में explain करूंगे पूरा उसके बाद में हमने कहा कि हम start कैसे करें सबसे पहले हम लोगों की लिस्ट बनाएं हम ऐसे ही जो है randomly कहीं भी किसी को कर दिमाग में रखकर बैठने लगे कि या एक उस वक्ति को आज उस वक्ति से में लगते हैं तो believe me बहुत सारी लोग आपसे छूट जाएंगे और फिर आपाद में बहुत पच्टाएंगे और हमारा दिमाग हम human beings है है न हम जो है machine नहीं है जो सब कुछ जो है हमारी secondary memory में फिट हो जाए ऐसा नहीं होता वो first memory में ऐसा नहीं होता हमारी जो पी चिज़े हम याद रहते हैं यह psychological graph है कि हम उसे दो से तीन दीन याद रख पाते हैं आगे फर्दर वो second memory में जाता है finally हो जाके धुंदला हो जाते हैं और हम भूल जाते हैं इसलिए हम ना भूले लोग हमें याद रहे सारी लोग याद आजाएं इसका हर चीज देखो अगर हमें इसमें बहुत बढ़ा करना है तो हमें हर चीज बहुत ही ओर्गनाइस तरह से स्ट्राटीजिकली प्लैन करके चलना पड़ेगा हर चीज में अगर हम's strategy बना के चल जा हैं तो बहुत ही हम बहुत हम बहुत अच्छे से उसका म कर सकते हैं शिदत से कर सकते हैं ओकैं तो हम यहाँ पर आपको मैं बता रही हूं जिसे आप बहुत ही अच्छी तरीके से वन बाई वन स्टेप बाई स्टेप और प्रोग्रेसिव तरीके से प्रोसेस जो है कर सकते हैं और प्रोसेस से जब चलता है व्यक्ति ना और तरीके से कुछ छूड़ता भी नहीं है और इसका माइंड भी बड़ा कूल काम रहता है ठीक है यही तरीका है बहुत बड़ा बिजनिस में करना है तो स्ट्राटीजिकली और इसमें में चलना पड़ेगा तो मैं वहीं और इसमें बता रही हूं आपको प्रोस्पेक्टिंग हम लोग के लिस्ट कैसे बनाएंगे हैना कई लोग के में पास सवाल आए क कि जो है आपनी जो बोला था कोड़ कोड़ मैं आपको फिर से बार एक्स्प्लेइन कर देती हूं मैंने कटेगरी बता थी एफर आई इंड्स से वो मेरा पहले वाला वीडियो आप लोग देख लीजएगा और अक्च्छे से एक्स्प्लेइन हो जाएगा मैं क्या समझा रह करें फिर भी नहीं होता तो आप डिरेटल मुझसे बात कर सकते हैं तो मैंने वहां बताया थी कि प्रॉस्पेक्ट के जो काटेगरीज होती है वह इस एफर आई इंडियस से बनानी है हमें लोग ने का कि हम कोड़ वाइस कैसे लेकर तो मैंने आपको दोस्ते पताया था कि कि जो होता है वह टीकर हमें यह पर पार वीक्रतागि दिक्कत नहीं हाथ हमें अगर फ्रन के पाहल फ्रन के लिस्ट देखनी है यानीग अश्तवाद करनी जो भी है तो फ्रेंड का आप एसा पचेनाभरण कि इंडेक्स सब्सक्रां छाम्जा Entonces हम guarएऊ लिखाने से पीजित में चाहता हुआ हम पड़ोसी की कीक्री काटइज करेंगे हैं तो हमरा टैम बचेगा हमारी मेहनत बचेगी हैं अ हम्हारी यही सबसे बड़ी इंपोर्टन चीज ये बिजनेस में और बहुत बड़ा कर भाएंगे अ म क्या सेयकिन तो कोड्त क्या है पर का हो जिस अेरिया में रहते हैं कि आपको जीस से लेकर जापूर में कोई रहता है यह जितनी पेंगे अगरे कोशिश हैं यह से कवर करें जैसे लेडी है है तो इसके अगर है तो उसके अगर वह है तो तो उसके हजबंड की फ्रेंड होंगे उसके बच्चों के फ्रेंड होंगे F का मतलब friend, friend का मतलब इस सारे complete family के friend, अगर कोई unmarried है, तो उसके खुद के friend होंगे, उसके मदर फादर के friends होंगे, और उसके siblings के, बहन भायों के भी friends होंगे, तो सबकी list कितनी expand हो जाएगा, आपका एक ही category कितनी बड़ी हो जाएगा, आप सूचो, अब इस category को कैसे करना है, अब friend, आप क्या करें, उस friend list के लिए, आपको लगता है, जिस, आपको लगता है, जो category मेरे सबसे जादा बड़ी है, यह अपको लगता है, कि मैं रिश्चदार बहुत जादा है, तो आप रिश्चदार के pages जादा छूड़ी है, आपको लगता है, कि friends मेरे कम है, तो कम का चूड़ी है, पेज़े कैसे भी कर सकते हैं, आपको पता है वो चीज़ के, आपको कितने बड़ी कैसे categories है, उसके carding आपने pages को छोड़ सकते हैं, ऐसा नहीं होता कि आपको एक दिन में सारे यादा जाएंगे, इसलिए हम pages छुड़वाते हैं, तकि जैसे जैसे यादा है, वैसे वैसे आप उसमें जो है, इंसर्ट करते जाएं, तो क्या होता है, कि हम, मैंने बूला आपको, कि second page पर आपको जैपूर राजिस्थान और इंडिया का बड़ करना है, इसा पोस करो, अगर कोई व्यक्ति जैपूर में रहता है, तो जैपूर के सारे area जतने भी सारे है आपको जैपूर के सारे कवर करना है, ऐसा नहीं करना कि वैशालिन अगर आपको सारे आपको याद नहीं है, हम इस पक्त आता है, तो जैपूर नहीं चूड़ दे, आपको लगता है कि वैशालि यहां से कवर हो जाएगा, और आपको लगता है कि वैशालि में फ्रेंड ही नहीं, आप next चलिए, तो जो आपको areas याद आ रहे हैं, और मैंने second page पे ब आपको लिस्ट बनाएंगे, तो वहां से आपको help मिलेगे, ठीक है, आप मेरा first video देखेगा, आपको समझ वाजाएगा, मैं क्या कहना चारी हूँ, तो आप वैशालि नगर और जो है, पहला वैशालि नगर कवर करने, मैं एक्जामपल दे रही हूँ, वैशालि नगर का मतल पराना राजिस्ताना मैंने का आथा है, लोगो को समझ में नहीं है, कोट का मतलब के होता है, आपको पता है, हमारा जैपूर का कोड के है, 14 है, ऐसे ही अजमिर कोड के रहा कोड के पता है, मैं तो code-wise को होता है, आपको अलफ़वेटिकली बूरू तो भी आजागा ना, अल पहले रहे हैं जो जो जिले आ रहे हैं अलफार्टिकली उससे क्या हुआ कि मेरे फ्रेंड की का टेग्री मेंने बनाई थी कि मुझे मारूम्त है कि मेरा फ्रेंड को मरे कवर करना है अब सपोस करो मैं आउट ओफ जाती हूं और मुझे मेरे कोई फ्रेंड है वह मुझे याद है कि अजमेर में कोई फ्रेंड है और सब बिकानल में मैंने बिकानल में लिस्ट बनाई थी जाकर बीपर बनाई थी पूरा अलफ़वेट पर जमा रखा था तो मुझे पता है पहले अबर लगाल है सबसे बडि बात है हमें हमें को मैशोने दर्च वस्तार पाने के वराशाथ याद या तो यह फिस ने पहला वाला वीडियो सुनेंगे तो मैंने वो कोड जो है जो है क्लियर कर दिया ऐसी इंडिया है इंडिया में भी आपके 28 जो है अपके स्टेट साथे हैं उनको भी आप अल्फाबेटी कर जामाले एट उजया ठीके आंद्रप्रदेश राजिस्थान कौन से नामर पर आ रहा अब उसको भी मेंशन कर सकते हैं ठीके तो यह मने प्रॉस्पेक्टिंग इन सिखाए थी आपको फिर मैंने क्या था है क्या हमारे लिस्ट की कंप्रिट होती कि हम लोगों को लिखेंगे कैसे लोगों को इंसर्ट कैसे करेंगे उसकी बाद में सबसे इंपर्टन जो चीज हो हो तो हम और दो हम ऊउसके टिबाइट कड में लोगों तो वार्म सर्कल एक लुक वार्म सर्कल और लमारे एंडियर इंडिय है तर रेलटिफ हा जाते हैं लुक को फिर 하지만 हम काशन रखते हैं वो लोग आ जाने था हूट किल अंजान लोग ऐते हैं ठीक है तो यह मेंने सारा स last time invitation ब्रताय था Coca Key कौन कौन से अप्रोच मेले okay अब वेने बताया वाली आसे रिवाइजार मेंको शब्रिशना टा रहे कौन काम यह लिए पूर्जे बुर। जहां पर हम अलड़ी एड़ कर चुके हैं और वो लोग इंट्रेस्टेट है हमारे बिजिनस में उनको मोधी केर तो नहीं पता लेकिन उनको कुछ अट्रैक्शन पता है वो चाहते कि हमें हाँ हमने गोल दिया तृत अंदनी करवाना है बोले यास हमें कॉल करिये हमसे बात कर पिछले वाले को थोड़ा सा जो है आसानी हो जाए इसलिए हम मैंने पिछले वाले सेशन में इन्विटिशन के अंदर बहुत सारी अप्रोच की बात करें तो उस वक्त हमें दो चीज दिमांग माना चाहिए कि कौन सी केटेगरी है दूसरा इस पर कौन सी परोच काम करें ब है तो आप इन्विटेशन के मास्टर बन जाते हैं पता है कोई बात तो मैं केटेगरी क्लियर करने वाली हूं आपको कड़ चूक हूं पहले कौन को सी होती है अब आपको अप्रोच बताने वाले हूं कि इस केटेगरी में यह अप्रोच इस केटेगरी में काम करेंगी और उस वेक्ति को यही बात बोलनी है तो हो जाएगा आपकाम आसान इन्विटेशन हो जाएगा दिखिए दोस्तों आट ओफ इन्वाइटिंग हमारे नैट्वर मार्केटिंग में 95 परसंट काम करती है अगर हम लोगों को बुलाना सिख गए तो हमारा काम तो यही हो क्यों कि यह लोगों का बिजनस है हैना इसलिए तो डिरेक्ट अपरोच जो है हम सबसे पहले हां पर आप सथे बात करएंगे तो 9 अडमार्केटिंग में बहुत सारी अप्रोचूरोच उती है में जो हैं जो मेजर मेजर जो अप्रोचरूच है उनकी बात कर रही हो ठीक है आज सब स तो यह आता है warm circle में दूसरा आता है social media पर यानि अंजान लोगों पर warm circle मतलब हमारे बहुत करीबी रिष्टदार हमारे friends near and dear warm circle के लाते हैं ठीक है अब यहां पर हम इस अप्रोच को इस्तमालने सकते हैं तब क्या याद रहेगा जब आप किसी front को देहोगे रिष्टदार के यह मेरा यह कर्टेगरी और इस पर कौन सी अपरोच काम करने वाली इस पर डार्ट अपरोच काम करने वाली है तो अब उसको क्या है पता है आपको मेडिया social media बहुत सारे प्लेटफर्म है social media के जहां पर हम आज जो है मुनाट्रा मार्केटिंग बहुत बूम कर रहा है हमें बिल्कुल बिल्कुल इसको यूज में लेना है ठीक है तो हम maximum जो है हर एक प्लेटफर्म का यूज करें best to best यूज करें जितना हो सके हर एक प्लेटफर्म को यूज करें हाँ बहुत बड़े बड़े प्लेटफर्म से जो ओलेक्स वास्टैप स्नाप्चेट टिक टॉक लंक इंप्रेस्ट रोते हैं बहुत जादा वहां लोगों का इतना बड़ा जाल है कि आप सोच भी ने सकते लोग ही लोग है बस उनने तो आपको बताना है और लेडी बोलें कि येस हमें करना है ठीक है तो हम उने क्या बोल सकते हैं अगर हम बात करें अपने warm circle की तो हम उने क्या बोल सकते हैं कि हम सबसे पहले तो हाई हलो से बात करते हैं उनके हाल चाहर पूछ से नर्मल ऐस है है और डारेट बता दिया उनको मूदी के no this is not a right way at all ठीक है तो हम greet करेंगे सबसे पहले उनको hi hello बोले हाई हलो जो भी हम greet करते हैं जो भी हम अभी नंदन करते हैं whatever फिर उसके बाद में हम उनके हाल चाहर पूछेंगे नर्मल ऐसे करके पूछेंगे उसके बाद में कोई जैंट्स होगा है ना कोई जैंट्स हमेशा working में रहते हैं इसलिए हम उनको directly इस बारे में कह सकते हैं और अगर कोई लीडी है तो उस पर हम F.O.R.M form वाला जो सूत्र है वो काम में लेंगे तो greet का मतलब कर दिया हमने फिर उसको बोल सकते है अगर कोई बहुती क्लोस फ्रेंड मेरे कोई है और खास रश्चदार है तो मैं क्या बात कर सकता हूं या कर सकती हूं कि पार्ट टाइम कोई work है work from home है अगर ऐसा काम है इससे करते करते हमारी हमारी present income से भी आगने कर जाए तो कैसा रहेगा हम ऐसे इससे discuss करना है ठीक है तो बोलेगा अच्छा रहेगा तो यार मिलना तो मुझसे मतलब अगर हम किसी से इतना फ्रेंग है यह फ्रेंग पर ही काम कर रहा है स्क्वम दून अब सकते हैं कि मुझे बहुत अच्छ प्रोजक्त मिला है और मुझे अबसे में निग罐 एक पास बहुत अच्छ एडिया है का रहेट हैं को Táность सि भाष क्लो वें माहा कर सकते हैं Gone Circus अब यह पर्स यई इसे को क्या बोढ़ सकते हैं, होता है F.O.R.M. एक हम लगाते हैं, form का तड़का, वो होता है, ये भी मैंने लासे सुस्चों पर्षयों में समझाया है, और लोगों को से बात करेंगे , मेरी नार्मली that कैसे वोलेंगॉ यह मैने पुरर लाइस है मैं तो मेरे बच्चे कईसे हैं घसक्षे मोडिके पता सकते हैं एफ पर गए वहां कईसे हैं उसने बोला कि युद्स बच्चों कि रहा चिए अगर मेरे तो बच्चे कैसे हैं और एकर नहीं है तो परेंट कैसे हैं ऐसे वैसे गया अगर हमें वहां से और पता करते हैं कि हम गया कर रही हो आजी करके ठीक है तो खुछो कुछ नहीं कुछ बहुत कर रही हो चाइज दो ख़ार करने हुआ सबक्राइब साल ना ना और वह और चल रहा हुए तो positive answer होगा या negative answer होगा जब भी negative answer हो हमें negative I mean उसका दर्द ही तो पता करना था दर्द है जब हम पता चल जाता है जिस point पे F पता चल जाए या फिर O पता चल जाए जहां भी पता चल जाए वही रुख जाना है फिर हमें बताना है अब उसको feel करवाना है कि हाँ वाकई आपको उसके दर्द में दर्द दिखाना है तो मेरा दर्द भी ऐसा ही था ठीक है उसको बोलता है feel felt और फिर आपको बताना है कि था लेकिन अब ऐसा नहीं है राइट तो यह चीज़ हमें करनी है तो family पर हम गए और family family का जो में बात करत करती है है तो भी हम क्या बोलेंगे नहीं नहीं यार बाखी जैसा मेरी सब्सक्राइब को भी miss friend है तो मैं उसी क्या बोलूँगी है पहले फिर मैं feel करूँ यार मुझे एक पर पता जल जाया है कुछ ना कुछ बोलेगी ठीक है कि बूर हो रही है ऐसा वैसा टाइम नहीं मिल करवाने वाले हो ऑक्यूपेशन के होता है पेशा और फिर आप बताना है कि मैं जो मुझे भी ठीक दे नेते लेकिन मुझा रीसेंट लेसे बारें पता चला है कि मैं बहुत अच्छी से कुछ करने लागी हूँ आप बताने वाले हो आगे कि उसके दर्द पर आपको कैसा द अच्छा चल रहा है तो जहां भी आपको दर्द मिल जाए कि 4.FORM जहां मैं रुकना है पहले आपको दर्द मिल जाए चारों मैं से कहीं पताने चले सब कुछ बढ़िया चल रहा है फाइनली आप जो है कहां जाएंगे दूसरी अप्रोचस लगाएंगे ठीक है दूसरी अप्रोचस में आके बताने वाली हूँ वैसे इसे काम चल जाएगा हर घर में कोई आपको दर्द मिल जाता है तो बात करें तो फील्न हर ना पैले में भावी बहुत बरूरतीयार उसे आर्निंग भी होने लगी है और मुझ रोजा बरूजारा मुछी बहुत पॉजिटीव लोग मिलते हैं उनसे मुञाख होती उनसे बहुत कुछ सीखने को मुझे मुझे मुल रहा है मुझे बहुत अच् यो फिल कर रहा हूँ हो वह बहुती कर रही है वह भी कर सकती है आपको सफीज तो भोलो कि आप उना एक नहीं बार आकर आकर देखा कोछ छलाएगा। संद्राइब करना अपको अपने ऐफिस के लिए ठीक है ऐसे कर ara तो अन ważne चल रहे हैं पहने में वी सिंदिगे रहे हैं मुझे परोजेक के बाहरे हैं पता चला आप मेरे38 फॉर्जेक बाहरे तो परोजेक के बारे Ukra retentioned पता चला पता चलाय जहां से हम अपनी को जी सकते हैं बहुत अच्छा ल Arms the change मुझे का निए घ्रलट को जी रहा हूं बस मुझे चाहता हूं कि लाइफ टैम मेरी जिंदेगी एचलती रहे में दूनिया का दिखने की दृष्टी को नी चेंज हो गया ऐसे थे करके कुल यार आना यार मैं फोन पर गया समझाऊँ तुम मुझसे मिलना ऐसा करुके हमें इतने अको फोन पर इस तरह से इंवाइट कर सकते हैं。 पूलता है तो पीम भी निलता या। फिर पहले मुझि भी और टाइम निलता था। मुझि कैसे हमें जब लोगों से बात करेंगे अपनी लोगों से ये वाम सैक्ल जा अब कभी भी ऐसे नहीं कोहते हैं कायाते हैं आप 2 minutes है उसको लागए कोई यह को formal एतना formal कि बनाएए आप उसे बिल्कुल frankly अपने बन गात करते हैं अतने frank उतनी frankly हो कि बात करना है बिल्कुल मिलावा टी नहीं लगना चीज से लगना नहीं कि आप कूछ यह से professional ही से कुछ कर रहे हैं ठीक है उनको बिलो अपना बुना के बुलाना है आपको तब ही successful होंगे आप ठीक है वो चलता है आपका cold circle में जह आपको दो मिनट लेने होते हैं किसी वक्ति से बहुत formal होके बात करने पड़ती है ना formal होकर तो वहां दो मिनट लेने पड़ते हैं वहां होता है अंजान लोग मुए अपी in कम सेट कर सकते हैं और कोई लीडी होती हैं है ना family होती है और हमारे एक दोसे भी आसपास होती है और इसके लावा हमारे हमारे solid ... होती है तो ऊत आक रहना चाहती बहँती बहुत बहुत आदी और आप आप आयों या लड़िक फ्रेंड से बोड़े यहां पर बहुत ना लीडिस की बहुत धादा इजद हो दिया इतनी सारी लीडिस है आपर ऐसे से आम परिवादा बहुत ही उस ग्रहणी लेबल सूट कराई हो आज बहुत अच्छे से जो है इतने confidence से जो है वह बहुत अच्छे से अपने को पूरा चेंज कर रहा है उनको देखकरना बहुत प्रड़ा मिलती है आउन न यह चलते हैं लेडिज को आपने को लिडिज क्या कर पा रही है आपको दिखाूती हूं आपको इसे करके हमें उनको invite करना है इस तरह की बाते बोलकर में आपको बूला सोचल मेडिया जितने भी चीज़े इसमें समझा दूंगी या फिर मैंको प्रस्टनली भीज दूंगी आगे लिडर इस एक पर लीडर को वर्ट कर दे सोचल मीडिया पर हम क्या-क्या-क्या तूर्स यूज कर सकते हैं एड के कि तुर पर तुर अलगसे हम बात करेंगे तो भी बतायाते हैं तो पो आपको देट क आप अप्रोच है और अप्रोच है तो हम एक अभी व्यक्ति अब आज की बाद में दिखेगा तो हम उसे अगर वांच अपनाएंगे अगर वो लेडी होगे तो एफ वा अपनाएंगे अलगे अवर वहाले बीटर लगे आगे मैं और बताने वाली हूं वहां काम आती ही 3rd party approach 3rd party approach और तीसरा है warm circle वार्म सब्सक्राइब गुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनसे हम directly नहीं बोल सकते हैं हैंना हमारे friend ही हो बले ही को अब हमें से लगता है कि यार नहीं नहीं कुछ ना कुछ तो इसको directly नहीं बोल सकते हैं तो आपको क्या बोलना है वह आपको बताने वाले हुआ ह सिर्ट करने ही हो जोगर जो भी आप बोलते हैं जो भी आमीन अंदन का फोर्म अपनाते हैं बेसे अब आपना है उनका हाल शाइड परच ही नहीं दू मिली ठीक है वर्ट का खेल होता है नाइट्वर मार्केटिंग में एक भी वर्ड गलग बोलते हैं तो वसमही पर हमाद खा जाते हैं तो हमें वर्ट का हमें अपने सेंटेंस का बशीज दिहां रखना है हमें याद कर लाना प्रैक्टिस से आपको सब कुछ आ जाएगा यह सेकिंड क्या प अभर्द है और हमें आसे लोगों के तलाश में जो घर से कंगर चाहते हैं ऑपने काम के साथ या हेजियों इसको सब्सटर्ग चाहते हैं अचरुइट को परिजपों आ चाहता है हम इसके लिए तो क्या किया सकते हैं के हम एक project work कर रहा है गुए एसे ही लोग की तलाष है जो इसतरह कर टेग्रीज में आते हैं फिर इसवकर लोग के लुग के लिए होना चीह हैं आप्याइस लोग की तलाष है ils बहुत लाइफ में बड़ा सोचते हैं और आगे बढ़ने की सोच हो रखते हैं, तो हमें ऐसे लोग के तलाश है, तो मुझे ऐसा लगता है कि आप मेरे जानने वाले हैं, तो प्लीस थोड़ी से आपकी मुझे हैल्प मिल जाएगी, अगर मुझे आप ऐसे लोग का कुछ बता दें, कि मतलब ऐसे कुछ लोग हैं, हम उनको भी बहला हो जाएगा, और आपको अच्छा सोचल सर्विचर काम है, अगर अच्छा प्लीटफर में जाएगा, तो उनको भी आपको हमेशा दुआ देंगे, और हमारा प्रोजेक्ट पे भी जो हम चाह रहे हैं, लोग की हैल्प करना तो वह भी मुकाम हम हासिल कर या जब भी आपके पार अदे गंटे का वक्त हो, आप बता दीजीगा, आप मैं घर पर आ चाहिए खागा, या अप मेरे घर पर आ चाहिएगा, आपने ओफिस में में मिल लेंगा, कैसे भी घर पर आइसे खर की आपको उस वक्त नहीं बताना, अगर आपको लगता है उस व यह से फ्री नहीं भूम रहा है एक तो यह है फर्स्ट ऑप्शन जो हम अपना से थर्ड पार्टी अप्रोच का मतलब होता है जिस व्यक्ति से हम डिरेट्ली नहीं के सब्सक्राइब कि हम आपको बताना चाहते हैं लेकिन हम उसे थर्ड पार्टी का रेफ्रेंस लेते हैं इसल व्यक्ति को नहीं कह सकते हैं जिस से हम रेफ्रेंस कंग रहें उसको है तो यह बहुत्त में सब्सक्क्राइब करसे ओर आगे उप यह हो अप्रोच को ना क्याहिंति हैं यह एक जाननेवाले एक नून है आपके शेहर में अपना प्रॉजक्त बोटक्त अनॉनने साट किया औ और उन्हें अच्छे पार्टनर के तलाश है, तो ऐसे विखती हो तलाश है, जो प्रोग्रेसिव हो आकर बने की सोच रखते हो, बहुत अच्छा ने लाइफ में इंकम सेट करना चाहते हो, तो अचानक मेरे दिमाग में आपका खायल आगया, तो आप मुझे लगा कि आपके करना पास मैं ऐसे लोगा रेफरेंस अब होगा, तो प्रीज आप मेरी एल्प कर देजी, ऐसे अगर आपको लगता है विसको के पारे थे बाया है, फ्रूवास लोग को पता पाई, आप समझ लीजी फिर आप समझा दीजिए, और आपको चाहर देक आटा कर टान बिगों त तो आपको बोलना है कि मुझे मिलकर देख लीजी है ना मिलकर देख रहते हैं कुछ यसे लोग के बारे मता दीजीगा आप देख लीजी है तो मुझे प्लीज ऐसे कुछ लोग के बारे मता दीजीगा तो जो इसका में इंप्रस रहे हो ऐसे करके आप उनका थर्ड पार्टी से उनको राफरेंस भी ले सकते हैं और उनको खुद को भी इंवाइट कर सकते हैं ठीक है तीसी अप्रोच होती है आज हम सीफ अप्रोच पढ़ेंगे हमारा इंविटेशन और मस्ट कंप्रीट हो जाएगा थोड़ा बहुत रहेगा बता दूंगे आपको एक पाइंट वहम ल चाहिए यह कुछ रिश्ट आपको लेकिन हमें लगता है कि मेरी अप्रोच को अपनाना सही है डियरेटली बोलेंगे तो नहीं आएंगे सब्सक्राइब आजाए यानि एक ऐसा बनाकर रखो बनाकर इस तारह से बात करो कि इसको लगे कि यार नहीं चलना चाहिए इसको बत कोई दूर के रिश्टार को बहाभी को बता रहे हैं फ्रंट को बता रहे हैं पर आपको कुछ रेफरेंस देना है याँ पर बोला है कि मेरे पुछ चादर है पज़क लाने वाले हैं उनके पास ऐसा 5-way-up plan है इस पर कोई भी व्यक्ति काम करके वाँ वावे रिवार दॉर् करके फर्स्ट आप यह बोल सकते हैं जहां पर आपको लगता है कि यह बोलना सगी रहेगा ठीक है सेकिन आपको बहुत अच्छा है कि मैंने सेकिन का सेशन दिखा था मैं सच बताव हैं अब हैं पर आप हैं इसकिन वह को अपी सारी बोल्ब्लम सीह जाओ अर पर आपर अच्छा लगा को लें बहुत अच्छा ट्रेनिग यह घुट ऑन दिह अच्छी ब्यूट प्रेणि कोने थी आपने अपने संदर कैसे रखे अगर हमारी उम्हुजाज के आप पर जमा कैसे रखें नेच्रल तरीके से को चैमिकल तरीके से नहीं तो भी आप भी आओ ना या और इती तीन चार को बोलते कि आप उनको भी लेकर आप बहुत अच्छा लएगा बहुत मज़ा आप उन्जा आपको दिखना तो ऐसे पर कोच बीटी को लेकर बाद करती है यह वाला ट्रिक अपना सकते हैं आपको लगता है कि आज कल बहुत प्रब्लम्स हो रही है हमारे आज कल एक बहुत अच्छा कैंप लगना शुड़ हुआ है और है वहां पर हैल्थ की बहुत अच्छा ट्रेनिंग दे रहे हैं मेरे पास कि रिक बहुत अच्छा लाएगा मैं देख रहे हुं बहुत सारी लीडी गाती है वहां पर आके अपना टैस्टी मोनस दे रहे हैं कि यह बहुत रिलीव हुआ है और पता है आई-वेद तरीके से बहुत नेच्छल तरीके से पताते हैं माली क्यों हो रही है हमें कैसे बचे हैं से लाइफ टाइम हमें डॉक्टर का पाता जाने से बस सकते हैं बहुत अच्छा सशन जबर्दस असे करके आप उनको इतना अट्राक्टिव फॉर्म में परूसी कि वह इन्वाइट करें उनको सस्पेंस करके कि वह आ जाएंगे ठीक है उनका जो भी पिंट पॉइंट है वहा जो भी उसके ज़रत के अगर उसको इन्वाइट करेंगे तो डैफिनेटली ही और ही और शी विल कम है नो तो ऐसे करके एक हो सकते हैं कुछ लोग देशबत होते हैं जैसे आज को चल रहा है बहुत चीजों के खिलाफ जो है अभी हान चाल रहा है तो इसमें बहुत अच्छ आजिए उसको बहुत है लोगान चाल के और यहां उसको यूज़करस कर सकते हैं वह सबस्के अच्छा यह जो हमें कि इतना कितना हमारे देश को खसार हो रहा है तो देशबत होता है लोग को हम लोकर फुरूकर करके इन्वाइट कर सकते हो जल्दी पहब कर जाएंगे तिक ऑच पोस्टार्ट किया ऑप उनदेख सकते हैं कि थींच सकते हैं तो अब ऐसे पॉइय, बिरूक, कोईW durch पॉइन लेकर विजूरत लेकर आपे कोईपां कर सकते हैं वह थी हमारी सबस्पेणलit chaachoda हम बात करते हैं ऑपिनियन अप्रोच की ऑपिनियन का मतलब करता है हम किसी की ऑपिनियन लेना चाह रहें उसके सला उसके राय लेना चाह रहें लेंगे हम उनको वमेशा राइदेने के लागे होते हैं है ना उनको लता है अच्छा हम experience है मैं बुलाया तब बल्कुल जाएंगे यहर उसको मेरी help चाहिए तो यह इस तरह के लोग के लिए हम opinion अप्रोच अपनाते हैं हम क्या बोलते हैं क्या है चाहता जी या फिर मामा जी या फिर कोई भी चैस्पीरियंस है कि सर आंक्या मैंने बहुत अच्छी प्रजेक्ट पर काम शुरू किया है मैं बहुत excited हूं उम्रे की लोग experience successful लोग कहीं भी हो सकते हैं आपक आपके बारे में बहुत तारीफ सुनी है है आप बहुत successful लोगों में साते हैं वाकिया आपने life बहुत को अच्छी से life को अपने जिया है life को कैसे जीना चाहिए वो कई आपके सीख है मैंने बहुत चोटा सा एक project से कुछ दिखा है छोटा सा है बिल्कुल और आप इतने experience न इतने successful है प्लीज मेरी help करो ना आपने के बहुत अच्छा project के काम शुरू किया है छोटा सा है लेकि मैं excited तो बहुत साथ हूँ कि मैं कुछ करना है चाहता हूं लाइफ में या करना चाहती हूँ बट इस project को लेकर ना शुरू करना है मैं थोड़ी से nervous हुट क्यों भी नाया होंगा या होंगी ऐसे करके आप जो इनकी राय मांगेंगे help मांगे तो definitely they welcome तो आप या sir या परिशा मत हो यह मैं आपके घर आती हूं आ जाता हूं आप आओ तो भी मिलना जाओ उन लोगों उसके direct जाके मिलना पाता घर पे नहीं वह ऐसे लोगों होते हैं कि आनी पाते है कैसे स्टाड करूं सेमर से थोड़ी प्राक्टिस करना चाहती हूं मुझे थोड़ा सा नर्भसनेश हो घर प्लीज बुरा ना मा तो प्लीज मैं आपके अप स मेरisto कर सकते हैं कैसे क्या क्या मेरा रहेगा मेरा प्लान आप मता सकते हैं क्या क्मT कर आए ABOUTर इसमें क्या इंपर तारिक भी दो लेनी है और दिन भी दो लेना है अच्छा संडे को नो बज आजहाँ नो बजी बाद में आऊ ये 5 बज बाद दो तैम बिल्ग तो कोई नहीं को एक दिन बीब बताएगा और अगर आप ऐसे बोलोगे कि संडे को आना संडे को उने कब आऊं तो बोलेगा संडे को होना इसे नहीं करना ना जान पर दो पर मोसर थे हैं कोशिश करना है कि लिए का देंने है और वक्त दिन का भी दो श्वब्खलय में ऑधिन दोफिक्ति ऑफिर श्वुट हो गई ने आज वोग इतना इस वी श्युंट लेकक संज incentive देख सकते हैं इंस को समझा सकते हैं टेम हैं जितना समझाएंगे यहां दो बनाई आपका बिजनेस अच्छा कर देंगा अपना लोग को सिखा दिया तो आपके दो लोग ही 200 लोग लियाएंगे लेकिन आप 10 को ले गए चोड़ के बैठ गए उनको नहीं सिखाया ना आपने तो समझ लेजी आप बिजनेस में हम बिल्कुल फेल हो जाएंगे तो यह सिखाने का बिजनेस इसलिए मैंने स्टरी स्टार्ट किये तो आप लोग बहुत अच्छी से मैं समझा पारी हूँ जहां भी आप लगता है तो आप मुझे बता सकते हैं और आप मुझे आपने अब तक हम जो है सोशल मेडियों समझा दी आपको मैं अब ऐसे लोगों से जहां लोग मिलते हैं उनसे कैसे स्टार्ट करें बात वार नेट्फॉर मार्केटिंग के स्टैप्स और हैं कि जो इन्मिटेशन होता है इसकी बाद में हम क्या करें भूलाते हैं तो उसके बाद मे नेक्स सेशन में तो अब तक के लिए इतना काफी है आप लोग जब तक के सेशन को पूरा सुनिए रिटेन रखिए ताकि प्राब्लम नहीं हो थैंक्यू सो मच थैंक्यू